आज की इस video में हम बात करेंगे कि आधार कार्ड में ऑनलाइन संशोधन घर बैठे कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग भी अपने आधार कार्ड में नाम, पता, एड्रेस और जन्म तिथि को संशोधन घर बैठे करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप लोग अपने आधार कार्ड में ऑनलाइन संशोधन खुद से कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। अगर आप लोग ये वीडियो को कम्प्लीटली देख लेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग भी अपने घर बैठे आधार कार्ड में संशोधन आसानी से कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आधार कार्ड में ऑनलाइन करेक्शन खुद से घर बैठे करने से पहले आपको डॉक्यूमेंट के बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। जैसा कि सबसे पहले नंबर पे आप लोग यहाँ पे देखिएगा कि अगर आप लोग पी ओ आई को चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि अपने नाम और फ़ोटो को चेंज करना चाहते हैं, जैसा कि फ़ोटो अपडेट करना चाहते हैं, या फिर आपके नाम में कोई मिस्टेक है, आप लोग अपने नाम को मैचिंग करना चाहते हैं, तो आपके पास ये डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है। और अगर ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो दोस्तों आप लोग कैसे अपने नाम और फ़ोटो को चेंज कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको आगे बताएंगे। तो सबसे पहले नंबर पे जानेंगे कि नाम और फ़ोटो को चेंज करने के लिए हमारे पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होना अनिवार्य है। सबसे पहले नंबर पे आपके पास Passport होना चाहिए, अगर आपके पास है तो आप लोग आसानी से कर सकते हैं। साथ ही में अगर आपने PAN Card अप्लाई किया था और आपका PAN Card में नाम और फोटो ठीक है तो आप लोग उसके ज़रिए आप लोग अपने आधार कार्ड में करेक्शन कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे दोस्तों आपके पास राशन कार्ड में अगर आपका नाम में स्पेलिंग में बिल्कुल ठीक है तो दोस्तों आप लोग राशन कार्ड भी अपलोड करके अपने नाम को करेक्शन कर सकते हैं। साथ में अगर आपका वोटर आईडी कार्ड यानी पहचान पत्र में आपका नाम ठीक है तो आप लोग उसके ज़रिए भी कर सकते हैं। और अगर आपने ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई किया था तो दोस्तों आप लोग ड्राइविंग लाइसेंस के ज़रिए भी आप लोग अपने नाम और फ़ोटो को चेंज कर सकते हैं। और इनमें से अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो दोस्तों अगर आप लोग गवर्नमेंट एम्प्लॉयर हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे गवर्नमेंट के थ्रू एक आईडी कार्ड दिया गया था, तो उस आईडी कार्ड के ज़रिए भी आप लोग अपने आधार कार्ड में नाम को अपडेट करा सकते हैं। साथ में दोस्तों अगर आप लोग ग्रामीण क्षेत्र से हैं और आपने मनरेगा Job Card अप्लाई किया था तो दोस्तों आप लोग मनरेगा Job Card के ज़रिए भी अपने नाम में और एड्रेस को चेंज करा सकते हैं। साथ में दोस्तों अगर आपके पास इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है और आप लोग एस सी, एस टी और ओ बी सी के कैंडिडेट हैं और आप लोग भी अपने नाम और फोटो को चेंज कराना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग अपने कास्ट सर्टिफिकेट के ज़रिए भी अपने नाम और फ़ोटो को चेंज करा सकते हैं। यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और कास्ट सर्टिफिकेट ई डिस्ट्रिक्ट के थ्रू आप लोग आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। और ये कास्ट सर्टिफिकेट आपके नियर बाई जो भी लेखपाल होते हैं वो वेरीफाई करते हैं। कास्ट सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आप लोग साधारण से पेपर पे आप लोग प्रधान की मोहर या फिर लेखपाल की मोहर लगवा के अपना जाति प्रमाण पत्र अप्लाई करके जाति प्रमाण पत्र वेरीफाई करा के अपना जाति प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं आसानी से। वही जाति प्रमाण पत्र अपलोड करके अपने नाम और फोटो को चेंज करा सकते हैं। बात करेंगे कि आप लोग अपने नाम के साथ अपनी डेट ऑफ बर्थ को भी चेंज कराना चाहते हैं तो आपके पास ये डॉक्यूमेंट होना अनिवार्य है। जैसे कि पहले नंबर पर बर्थ सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है, दूसरे नंबर पे आपके पास यहाँ पे एस एस एल बुक या फिर सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। तीसरे नंबर पे आप लोग Passport के थ्रू भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। चौथे नंबर पे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं certificate of date of birth का आपके पास होना अनिवार्य है। अगर आपके पास नहीं है तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे यू डी I D का भी एक एफिडेविट बनाया जाता है, उसके जरिए भी आप लोग अपने नाम और डेट ऑफ बर्थ को चेंज करा सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे फोटो आईडी कार्ड आपका डेट ऑफ बर्थ इशू के एजुकेशन कोई आपने स्टडी वगैरह की है किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में तो दोस्तों आपके पास कॉलेज का I card या फिर उनकी कोई मार्कशीट या फिर कोई फ़ोटो आईडी कार्ड अगर आपके पास है तो आप लोग उसके ज़रिए भी अपने नाम और डेट ऑफ बर्थ को चेंज करा सकते हैं। लेकिन कंडीशन ये है कि आपके उस आईडी कार्ड में आपका फ़ोटो और स्टैम्प होनी अनिवार्य है, इसका आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। साथ में PAN Card के ज़रिए भी आप लोग करेक्शन कर सकते हैं। साथ में दोस्तों आप लोग यहाँ पे गवर्नमेंट मार्कशीट, बोर्ड मार्कशीट या फिर यूनिवर्सिटी मार्कशीट के ज़रिए भी आप लोग अपने नाम और डेट ऑफ बर्थ को करेक्शन करा सकते हैं। साथ में दोस्तों आप लोग यहाँ पे government photo I D card के ज़रिए भी अपने नाम और फोटो को करेक्शन करा सकते हैं। और लेकिन आपको अगर इन दोनों लिस्ट के ज़रिए आप लोग कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो दोस्तों आपके पास एक ये वाला प्रमाण पत्र होना चाहिए। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देखिएगा कि certificate for Aadhaar enrolment and update, आप लोग ये वाला फॉर्म को फिल करके अपने नाम और डेट ऑफ बर्थ को करेक्शन करा सकते हैं। लेकिन ये वाला सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे इन लोगों से वेरीफाई कराना पड़ेगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं राजस्व विभाग से आपको ये प्रमाण पत्र सत्यापन करा सकते हैं, या फिर आप लोग अपने ग्राम पंचायत के हेड मुखिया के जरिए भी आप लोग अपने सत्यापन करा सकते हैं, या फिर आप लोग अपने राजस्व विभाग के ग्रुप बी के जरिए भी आप लोग अपने प्रमाण पत्र को सत्यापन करा सकते हैं ये वाला, या फिर आप लोग अपने एरिया के N P M L A M L C के ज़रिए भी आप लोग इससे प्रमाण पत्र को वेरीफाई करा सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे तहसीलदार के थ्रू भी आप लोग इस प्रमाण पत्र को वेरीफाई करा सकते हैं। बाकी आप लोग हेड ऑफिसर एजुकेशन जहाँ पे आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं उस कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी की स्टैंप लगवा के भी आप लोग इस प्रमाण पत्र को सत्यापन करा सकते हैं। साथ में दोस्तों अगर आपका पी एफ कटता है और आप लोग E P F O employer हैं तो आप लोग इसके ज़रिए भी आप लोग सत्यापन करा सकते हैं। इस फॉर्म में आपको बेसिक सी डिटेल को फिलअप करना है, जैसे कि आपको अपना आधार नंबर, फुल नेम, आपको वही नेम फिल करना है जो आप लोग अपने करेक्शन कराना चाहते हैं। यहाँ पे केयर ऑफ, यहाँ पे आपको अपना फुल एड्रेस, जैसा कि house number, building number, apartment number, यहाँ पे रोड नंबर, लैंडलाइन नंबर, यहाँ पे आपको रोड रोड यहाँ पे आपको रोड का नाम, लैंडलाइन नेम, आपको यहाँ पे एरिया, लोकेलिटी, सेक्टर का नाम, यहाँ पे विलेज, टाउन या फिर सिटी का नाम, यहाँ पे पोस्ट ऑफिस और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे आप लोग स्टेट, यहाँ पे आप अपना एरिया का पिन कोड, यहाँ पे आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है ये आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटो को लगाना है और यहाँ पे आपको अपने सिग्नेचर कर लें। और इसके बाद आपका जो भी प्रमाण पत्र सत्यापन करेगा वो अपना एरिया यहाँ पे फिलअप ऑटोमेटिक कर लेगा। और इसी सर्टिफिकेट प्रमाण पत्र के ज़रिए आप लोग अपने नाम और डेट ऑफ बर्थ को करेक्शन आसानी से करा सकते हैं। और लेकिन आप लोग थोड़ा इससे ऊपर आएंगे तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि जैसा कि पी ओ आई, जैसा कि आप लोग अपने नाम और फोटो को चेंज कराएंगे तो यहाँ पे आपको कई सारे डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इकतीस डॉक्यूमेंट हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के ज़रिए जो नॉर्मल से डॉक्यूमेंट आज के ज़माने में सारे स्टूडेंट के पास मिल जाएंगे। अगर ये स्टूडेंट के पास नहीं मिले तो इनमें से आपको यहाँ पे जो इकतीस देखने को मिल रहा है इनमें से आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे। साथ में दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ को चेंज कराएंगे तो भी दोस्तों आपको यहाँ पे टोटली पंद्रह डॉक्यूमेंट देखने को मिलेंगे। मैंने यहाँ पे जो मेन डॉक्यूमेंट होते हैं उनकी मैंने लिस्ट यहाँ पर लिख रखी थी, बाकी आप लोग चाहें तो इस पी डी एफ में भी रीड कर सकते हैं। और ये पी डी एफ डाउनलोड करने का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग वहाँ पे क्लिक करके इस पी डी एफ को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप लोग अपने आधार कार्ड में एड्रेस को अपडेट कराना चाहते हैं तो एड्रेस अपडेट करने का काफ़ी बड़ा प्रोसेस है, जो कि हम आपको आगे वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप लोग अपने एड्रेस को चेंज करा सकते हैं, अपने नाम को फादर नाम को हस्बैंड नाम में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसका काफ़ी बड़ा प्रोसेस है, वो हम आपको आगे बताएंगे। तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा कि अगर आप लोग भी एड्रेस अपडेट के बारे में जानना चाहते हैं तो। तो फाइनली ये थे कुछ डॉक्यूमेंट अपने आधार कार्ड में नाम और डेट ऑफ बर्थ को चेंज करने के लिए, जो कि मैंने यहाँ पर बता दिया। और अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट है तो आप लोग अपने आधार कार्ड में नाम और डेट ऑफ बर्थ को आसानी से खुद से अप्लाई करके करेक्शन कर सकते हैं चार से पाँच दिन में। खुद से अप्लाई करने के लिए आपको अपने पी सी, लैपटॉप, अगर आप लोग अपने फ़ोन से अप्लाई करना चाहते हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र का यूज़ कीजिएगा, जहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है, आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डेस्कटॉप मोड, आप लोग उस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग हमारी तरह गूगल को ओपन कर पाएंगे। गूगल पे आपको साधारण से टाइप कर देना है आधार कार्ड। जैसे आप लोग आधार कार्ड टाइप करेंगे पहले ही नंबर पे आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी U D I A I dot G O V dot in. तो आपको इस वाली वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों हम आ चुके हैं आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस वेबसाइट के माध्यम से हम अपने घर बैठे आधार कार्ड में करेक्शन आसानी से कर पाएंगे बिना किसी आधार कार्ड सेंटर जाए। तो हमें यहाँ पे माई आधार में आना है और यहाँ पे हमें एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड आधार का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर लेकिन काफ़ी लोग यहाँ पे सोचेंगे कि हम अपने आधार कार्ड में अपडेट करेंगे तो हम अपने आधार कार्ड को डाउनलोड क्यों करेंगे। तो उससे पहले जान लेना है, जैसा कि हम आ चुके हैं यहाँ पे welcome to my आधार पे। तो फाइनली हमें इसी पोर्टल पे आना है, जो कि हमें आधार डाउनलोड करने वाले पे क्लिक करने के बाद ही ये लिंक ओपन होता है। तो हमें यहाँ पे आधार डाउनलोड नहीं करना है, हमें यहाँ पे अपने आधार कार्ड को लॉगिन करना है। लेकिन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो ऑप्शन यहाँ पर दिए, इसमें हमें आधार कार्ड अपडेट करने का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। तो वो ऑप्शन देखने के लिए हमें अपने आधार कार्ड को यहाँ से लॉगिन करना पड़ेगा। तो आधार कार्ड लॉगिन करने के लिए यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और क्लिक करने के बाद आपको अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर फिलअप करना है, कैप्चा यहाँ पे फिल करना है, सेंड ओ टी पी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लेकिन ध्यान देने वाली बात ये कि आप लोग अपने नाम और एड्रेस को अपडेट खुद से घर बैठे अप्लाई करने के लिए आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर का लिंक होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तभी आप लोग अपने आधार कार्ड में अपने नाम और डेट ऑफ बर्थ को खुद से घर बैठे अप्लाई करके अपडेट कर पाएंगे। साथ ही में यहाँ पे देखिएगा कि आधार कार्ड अपडेट करने के लिए आपके पास ये डॉक्यूमेंट होना अनिवार्य है। पहले नंबर पे आपका आधार कार्ड होना चाहिए। दूसरे नंबर पे दोस्तों आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर का लिंक होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और वही मोबाइल नंबर आपका चालू होना चाहिए ताकि ओ टी पी आए तो आपको ओ टी पी रिसीव करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। साथ में दोस्तों आपके पास ए टी एम कार्ड या फिर यू पी आई में गूगल पे, फ़ोन पे आपके पास होना अनिवार्य है, क्योंकि आधार कार्ड करेक्शन करते वक्त आपको यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि आप लोग गूगल पे, फ़ोन पे, A T M, debit card, net banking, credit card के ज़रिए आप लोग पेमेंट कर पाएंगे। और लेकिन अगर आप लोग यही आधार कार्ड में नाम और डेट ऑफ बर्थ आप लोग अपने एरिया में जाके करेक्शन कराएंगे तो आपको आधार कार्ड सेंटर पे आपको सौ रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये का पेमेंट करना पड़ सकता है। तो अगर आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो दोस्तों आप लोग अपने घर बैठे ही अपने आधार कार्ड में करेक्शन खुद से ही कर लीजिएगा, आपका छः से सात दिन में आसानी से हो जाएगा। बात करेंगे कि आधार कार्ड में करेक्शन करते वक्त जो भी आपके पास I D proof है वो आपके पास ओरिजिनल होना चाहिए, इसका आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। साथ में वो I D card आपके पास कलर्ड होना चाहिए, इसका आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अगर आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड कर रहे हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास कलर्ड होना चाहिए, कलर्ड फोटो के साथ होना चाहिए, इसका आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो फाइनली हम यहाँ पे अपने आधार कार्ड नंबर को फिल करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, सेंड ओ टी पी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो फाइनली दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर लिंक था उस मोबाइल नंबर पे ओ टी पी सेंड हो चुका है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं O T P generated successful, O T P हमें यहाँ पर फिलअप करना है और लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
और अगर आपको ओ टी पी रिसीव ना हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है रिसेंड ओ टी पी का। आप लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने ओ टी पी को रिसेंड कर सकते हैं। फाइनली मेरा ओ टी पी आ चुका है, तो मैंने ओ टी पी यहाँ पे फिलअप किया और लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दे रहा हूँ। तो फाइनली दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो आधार है वो यहाँ पर लॉगिन होना स्टार्ट हो गया है। हमने ओ टी पी जैसे ही डाला तो फाइनली दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो आधार कार्ड है वो यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पे इन सर्विसों का यहाँ पर लाभ ले सकते हैं, जैसा कि आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, आधार कार्ड पी वी सी में हम ऑर्डर कर सकते हैं और हमें यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा update Aadhaar card online, click here to update name, date of birth, gender, address, language, data Aadhaar card. यहाँ से हम अपने आधार कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। तो हम आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बताएंगे। बाकी आप लोग और जानकारी देखना चाहते हैं तो आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जैसा कि यहाँ पे जनरेट बी I D number, अपने आधार को कैसे ब्लॉक करते हैं, Aadhaar authentication history, offline e K Y C कैसे करते हैं और आधार से पेमेंट को कैसे चेक कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। फिलहाल हम इसमें बात करेंगे केवल आधार कार्ड को ऑनलाइन अपडेट घर बैठे कैसे करते हैं अपने नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और एड्रेस को। तो हमें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ how it work, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये कैसे वर्क करता है। तो सबसे पहले नंबर पे आपको वही चीज़ सिलेक्ट करनी पड़ेगी कि जिसमें आप लोग अपना ऑनलाइन अपडेट कराना चाहते हैं, जैसे कि अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, ये चीज़ आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। और सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे डेमोग्राफी डाटा रिक्वायरमेंट को सिलेक्ट करना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एड्रेस, जो भी आप लोग डॉक्यूमेंट को चेंज करना चाहते हैं उसका एड्रेस प्रूफ आपके पास होना चाहिए और वही डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। साथ में दोस्तों आपको यहाँ पर पेमेंट करना है एक छोटा सा पचास रुपए का, जो कि मैंने बताया था वीडियो स्टार्ट होने से पहले। पेमेंट होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका जो एस आर एन नंबर है वो यहाँ पर जनरेट हो जाएगा, जिसके माध्यम से आप अपने आधार कार्ड की हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं कि हमारा आधार कार्ड कितने दिनों में अपडेट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आधार की टीम आपके डॉक्यूमेंट और आपकी डिटेल को वेरीफाई करेगी। इसके बाद आपका आधार कार्ड जनरेट हो जाएगा, आपको मैसेज के थ्रू पता चल जाएगा कि आपका आधार कार्ड सत्यापन सक्सेसफुल हो चुका है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद आप लोग मिनिमम तीस दिन के अंदर अपने आधार कार्ड को दोबारा से डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोग को बता दें ये वेबसाइट आपको नब्बे परसेंट रिजल्ट देती है, दस परसेंट आपको रिजल्ट यहाँ पर नहीं मिलता है।
तो फाइनली अपने आधार कार्ड को अपडेट करने के लिए यहाँ पे प्रोसीड टू अपडेट आधार इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों हम आ चुके हैं अपने आधार कार्ड को अपडेट करने के लिए। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, हम अपने आधार कार्ड में अपने नाम को दो बार बदल सकते हैं, मतलब अपने आधार कार्ड में अपने नाम को दो बार अपडेट करा सकते हैं। साथ में डेट ऑफ बर्थ हम यहाँ पर एक बार अपडेट कर सकते हैं। साथ में अपने जेंडर को यहाँ पे मेल से फीमेल या फीमेल से मेल करने में एक बार हम अपने जेंडर को बदल सकते हैं। साथ में अपने आधार कार्ड के एड्रेस को यहाँ पर कितनी भी बार बदलें कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है और कोई यहाँ पर लिमिट लगी हुई नहीं है। तो फाइनली हम इसमें बात कर रहे हैं केवल अपने नाम और डेट ऑफ बर्थ और जेंडर के बारे में। तो फाइनली आप लोग को यहाँ पे बता दें, नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर को बदलने का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम है, कोई भी चेंजेस नहीं है। लेकिन एड्रेस का बदलने का प्रोसेस कुछ चेंज है, जो कि हम आपको एक स्पेशली वीडियो में बताएंगे। और अगर आप लोग भी अपने एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं तो आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा, हम आपको अगली वीडियो में ज़रूर जल्द से जल्द लेकर आएंगे। तो फाइनली हम अपने नाम को यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं तो हम अपने नाम को सिलेक्ट करेंगे, प्रोसीड टू अपडेट आधार इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारी जो डिटेल है यहाँ पे ओपन हो चुकी है। आप लोग अपना जो भी डिटेल को चेंज कराएंगे आपको उसकी डिटेल यहाँ पर शो हो रही होगी। जैसे कि हम अपने नाम को अपडेट कराना चाहते हैं तो हमारा यहाँ पे पुराना जो आधार कार्ड में नाम है वो हमारा नाम इंग्लिश में और हिंदी में शो हो रहा है और साथ में हमारा जो एस आर एन नंबर है वो यहाँ पर जनरेट हो चुका है। ये नंबर हमारा यहाँ पर शो हो रहा है। हम अपने आधार कार्ड में नाम, एड्रेस या फिर डेट ऑफ बर्थ जो भी अपडेट कराना चाहते हैं वो हमें यहाँ पर फिलअप करनी है। और ये चीज़ आप लोग जैसे ही फिल करेंगे तो आपको यहाँ पर हिंदी में आपका जो भी नाम होगा वो ऑटोमेटिक ये कैलकुलेट कर लेगा। तो आपको यहाँ पर कैलकुलेट करने की या फिर हिंदी टाइपिंग करने की आपको कोई भी ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। आप लोग जैसे ही ऊपर टाइप करेंगे हिंदी में ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा, तो आपको इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। कमाल की बात है, यहाँ पर देखिएगा कि जो भी आप लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं एड्रेस प्रूफ में, वो दोस्तों आपको यहाँ पे उसकी लिस्ट देखने को मिल जाएगी। फ़ोटो आईडी कार्ड यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, आर्मी लाइसेंस, बैंक की पासबुक, और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कई सारे आपको यहाँ पर आईडी प्रूफ देखने को मिलेंगे जो कि मैंने वहाँ पे आप लोग को यहाँ पर दिखाए थे। तो फाइनली हम यहाँ पे जो चॉइस करेंगे, यहाँ पे चॉइस करने के लिए भी आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। पहला, आप लोग यहाँ पे नॉर्मल अपलोड कर सकते हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, कलर्ड डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। दूसरा, आप लोग यहाँ पे डिजी लॉकर के ज़रिए भी यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। डिजी लॉकर के ज़रिए अगर आप लोग अपलोड करेंगे तो दोस्तों आप लोगों के पास केवल ड्राइविंग लाइसेंस के ही ज़रिए आप लोग यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। तो फाइनली हम यहाँ पे डिजी लॉकर के ज़रिए नहीं करेंगे, हम अपने नाम को यहाँ पर स्कूल आईडी कार्ड के ज़रिए चेंज करना चाहते हैं, जो कि यहाँ पे एक टर्म्स एवं कंडीशन है यहाँ पर लिख के आ गई हैं, तो हम इसे ओके कर देंगे। हमने यहाँ पे स्कूल आईडी कार्ड को सिलेक्ट कर लिया है और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे व्यू डिटेल अपलोड डॉक्यूमेंट आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि साफ लिखा हुआ है कि जो भी आप लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, जो भी एक्सेप्टेड होगा वो आपका कलर्ड होना चाहिए। अपलोड करने के लिए कंटिन्यू टू अपलोड इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आपका जो भी डॉक्यूमेंट जहाँ भी पड़ा है उसे आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, ओपन करना है। तो फाइनली दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो आईडी कार्ड है वो यहाँ पर अपलोड सक्सेसफुल हो चुका है। इसका प्रीव्यू आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। और ये फॉर्मेट आप लोग केवल पीडीएफ फॉर्मेट में ही अपलोड कर सकते हैं, आप लोग जेपीजी पीएनजी में आप लोग यहाँ पर नहीं कर सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो भी डिटेल को करेक्शन करने के लिए चॉइस किया था और जो करेक्शन करके फिलअप की थी वो डिटेल हमारे सामने यहाँ पे प्रीव्यू होकर आ चुकी है। यहाँ पे आप लोग अपना नाम या फिर एड्रेस जो भी आपने चॉइस किया था वो आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया है वो आपको डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आपने इसमें से कुछ भी मिस्टेक कर दी है तो आप लोग यहाँ से एडिट कर सकते हैं, अन्यथा आपको यहाँ पे दोनों डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्विस चार्ज आपको पचास रुपए का पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट करने के लिए आपको डिक्लेरेशन यहाँ पर क्लिक करना है और मेक पेमेंट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे पचास रुपए का पेमेंट मैटर हमारे सामने ओपन हो चुका है। यहाँ पे हम debit card, credit card, wallet के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू, यूपीआई या फिर पेटीएम के ज़रिए हम अपने पेमेंट को एक्सेप्ट कर सकते हैं। आप लोग चाहें किसी भी थ्रू अपने पेमेंट को कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। तो फाइनली हम यहाँ पे यूपीआई के थ्रू करेंगे। यूपीआई में गूगल पे, फ़ोन पे, भीम, पेटीएम, अमेजॉन, व्हाट्सअप, इतने पेमेंट के मेथड आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। पेमेंट करने के लिए आपको किसी भी इस पे क्लिक करना है, यहाँ पे यूपीआई आईडी को फिलअप करना है, यहाँ पे बी एल वाई या फिर जो भी आई बी एल या एक्सिस जो भी लिखा है उसे क्लिक करना है, वेरीफाई करना है। आपकी जो भी यूपीआई जिस नाम से रजिस्टर्ड होगी उसका नाम यहाँ पर शो हो जाएगा। शो करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक पेमेंट का मैटर सेंड किया जाएगा आपके गूगल पे, फ़ोन पे ऐप पर, उस पर आपको एक लिंक आएगा, वहाँ से आपको फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद दोस्तों आपका जो पेमेंट है ये यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। और पेमेंट के बाद दोस्तों आपको एक रिसेप्ट देखने को मिलेगी, उसमें एस आर एन नंबर आपको जनरेट किया हुआ होगा, साथ में पचास रुपये का पेमेंट होगा, ट्रांजैक्शन आईडी होगी, आपने जो भी अपडेट कराया था उसका प्रूफ होगा, आपको उसकी डिटेल वहाँ पर शो हो रही होगी। उसके बाद नीचे लिखा हुआ होगा कि आपने कैसे अप्लाई किया था, उसका पूरा प्रोसेस देखने को मिल रहा होगा।
साथ में आपका कितने दिन में अपडेट हो जाएगा ये भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो फाइनली दोस्तों आप लोग कुछ इसी तरह से अपने आधार कार्ड में ऑनलाइन खुद से करेक्शन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। करेक्शन अप्लाई करने के बाद आप लोग अपने आधार कार्ड का स्टेटस को चेक करने के लिए आपको U D I A I की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जो कि लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लिक चेक आधार स्टेटस, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन और देखने को मिलेगा चेक इनरोलमेंट अपडेट स्टेटस, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे एस आर एन नंबर जो आपको जनरेट हुआ था वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है, कैप्चा फिल करना है, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका जो भी आधार कार्ड का स्टेटस होगा, करेंटली का स्टेटस होगा, वो यहाँ पर शो हो जाएगा। और अगर आपको यहाँ पे अंडर प्रोसेस देखने को मिल रहा है तो दोस्तों आप लोग दो से चार पाँच दिन वेट कीजिएगा। जैसे ही आपको आधार कार्ड अपडेट हो जाएगा वैसे ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सूचना मिल जाएगी। आप लोग इसी आधार पे माई आधार की वेबसाइट पे आके अपने आधार कार्ड को यहाँ से अपडेट वाले आधार कार्ड को डाउनलोड आसानी से कर पाएंगे। आधार कार्ड कैसे डाउनलोड करते हैं इस पे मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो आशा करते हैं आज की इस वीडियो में आप लोग समझेंगे कि कैसे आप लोग अपने आधार कार्ड में ऑनलाइन संशोधन घर बैठे नाम, पता और जन्मतिथि को कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आई, पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार दोस्तों, यार शेयर करो, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करो। मैं अनुज आपसे फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।